हमारे लॉक अप में आने का सबसे बड़ा रीजन ये था कि यह जो हमारा रिलेशन्शिप है यह थोड़ा सा अलग हटके है और अलग हटके ऐसे की शी इस डिवोस और शी हास टू किद्स तो वो दो बच्चे हैं और डिवोस कुछ छे साथ साल पहले हो चुका है और इस बीच में दो साल पहले ये मुझसे मिली और हम साथ में मूवी कर रहे थे उस दोरान हमारा दोनों का अफेर चालू हो गया अब परिशानी की बात इसमें ये है कि हम मूवी के दोरान तो साथ साथ रहे और एक दूसरे की आदत हो गई है हम ये जानना चाहते हैं कि आदत सची आदत है कि सिरफ आदत ही है ये प्यार है कि सिरफ आदत है हमारी फिल्म दिये दूरियां उसका भी सबचेक्ट यही है लव आफ्टर डिवार्स इस अ क्राइम और मैंने इसलिए बनाया था कि लोगों को एक मेसेज भी मिले जिसका कंटेंट स्ट्रॉंग हो प्लस वी मेरिट वरी कमर्शली कि ऐसा नहीं कि कोई लेक्चर दे रही है भाशन दे रही है, बोरिंग पिक्चर ऐसा नहीं है तो कंटेंट स्ट्रॉंग है प्लस गाने अच्छे हैं, विजुली बहुत सुन्दर फिल्म बनाई है मैं सबसे ये कहना चाहता हूँ कि प्यार में कुछ भी चीज माइने नहीं रखती प्यार सोच समझ के नहीं किया जाता अगर सच्चा प्यार है, तो वो प्यार किसी से भी हो सकता है और कभी भी हो सकता है हिंदू-मुस्लिम या अमीर गरीब, बड़ा छोटा या डेवोस, ये सब चीजें, सब सेकेंडरी हो जाती है प्यार के आगज यह भी पता चलेगा कि हम दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं। और हम एक दूसरे के साथ जिंदगी बिताना चाहते हैं या नहीं। क्योंकि 24 गंटे साथ दिन तक इस लॉक अप के अंदर एक ही कमरे में बंद रहने के बाद कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ऐसा होगा जिससे हमें एक दूसरे को जादा जानने का मुका मिलेगा कि क्या नेचर है कैसे रियक्ट करते हैं। अगर आप लोगों को कंटेंट दिखने का दिल हो और एक कमर्शल अच्छी विच्चर दिखने का दिल हो तो यह दूरियां को मिस्मत करना बिकॉज यह एक रियलास्टिक तच के फिल्म है कुछ पोर्शन दीपशिखा के रियल लाइफ के पोर्शन उठाए हुए हैं जो फ प्रशन मिल जाता है और सोसाइटी चेंज होती है तो खासकर उन डेवोस वोमन को एक नया प्लेटफॉर्म मिलेगा एक नई सिंदगी मिलेगी जो सोच के हमने फिल्म मनाईगी तरफ बदल जाएगी हमारे फिल्म के गाने बहुत अच्छे हैं अलरी टॉप चार्ट में हैं अलरी टॉब झाहा पॉप चार्ट में हैं अलरी टॉप लग्या बritब हैं जारी टॉप टीज़ जाएगी मिलेगी मिलेगीं हैं अलरी टॉप टॉप अलरी जाएगी हैं इक सिंदे हैं